आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ Download Now हाँ जी देखिए हैं कुश्चन देख है Where will the hour end of a clock stops if it starts from 7 and turns through 2 right angles कुश्चन में कहा जा रहा है Where will the hour end of a clock stop अगर वो start करती है 7 से और turn करती है through 2 right angles सबसे पहले मैं यह clock बनाता हूँ दुबार से देखिगा यह clock है यह 12 है यहाँ 12 के ज़स सामने क्या होगा 6 और left में यहाँ होगा 9 और इतर होगा 3 ठीक है यहाँ की 1 प्लेस होगा 2 होगा 4 5 6 7 फिर 8 9 के बाद होगा 10 11 12 ठीक है जैसे की कुश्चन में कहा जा रहा है Where will the hour end of a clock stop if it start from 7 अगर वो 7 से start करती है जैसे यह 7 है यह इसने 7 से start करना है ठीक है और कहा जा रहा है कि clock stops if it start from 7 and turns through 2 right angles 2 right angles से घूम के वो कहा पे पहुँचेगी यह पुछे जा रहा है देखे अगर एक right angle की अगर मैं बात करूँ तो एक right angle तो यहाँ बनेगा ठीक है और यह 90 degree हो गया फिर दूसरा right angle बनेगा 1 के उपर point clear है जाने कि यह 90 degree और यह 90 degree फिर जाके clock जो है हमारी हो का 1 के उपर जो है hour end जो है रुखे ठीक है तो दो right angles आपने rotate किया दो right angles आपके सामने है 90 और 90 जाने कि यह पूरा straight angle बन गया ठीक है तो यह मैं लिख सकता हूँ the hour end the hour end of clock stops of clock stops at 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 1 at 1 when it starts from 7 when it starts starts from 7 starts from 7 and turns through from 7 and turns through to two right angles yeah straight angle turns through two right angles ठीक है यह ही इसका answer है आपको यह question समझा है होगा thank you classics to 12 से लेके NEED IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भरोसा आज जी डाउनलूट करे डाउटने टाप यह WhatsApp कीजे अपने डाउट्स आज चार्सो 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 पर यह